नमस्कार, मैं SUNITA KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए रबीन्द्रनाथ टैगोर जी की कहानी देशभक्त। रबीन्द्रनाथ टैगोर जी की अन्य कहानियाँ आप हमारी प्लेलिस्ट से चेक कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक रहेगा तथा अन्य कहानियों का और उपन्यासों का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाकर के चेक कर सकते हैं। अगर आप करंट अफेयर्स और साइंस ट्यूटोरियल्स के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे दूसरे चैनल उन्नति की वाणी में जाकर के चेक कर सकते हैं, जहां पर साइंस का, आर्किटेक्चर का और कॉमर्स की क्लासेस भी हम लोग अपलोड करते हैं। लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं गुरुदेव रबीन्द्रनाथ टैगोर जी द्वारा लिखित कहानी देशभक्त। लोग कहते हैं आजकल अंग्रेजी पढ़ने वालों का भविष्य अंधकारमय है। अंग्रेजी पढ़ना और भाड़ झांकना एक समान है। अच्छे अच्छे एमए और बीए पास करके मारे मारे फिरते हैं, कोई उन्हें पूछता तक नहीं। पर मैं इन बातों के बिल्कुल विरुद्ध हूँ। अंग्रेजी पढ़ लिख कर ही तो मैं डॉक्टर बना। अंग्रेजी शिक्षा का विरोध करने वाले आंखें खोलकर तनिक मेरी दशा तो देखें। सोमवार का दिन था, सवा नौ बजे के करीब मेरे मित्र बाबू संतोष कुमार बीएससी एक नवयुवक रोगी को साथ लिए मेरे दवाखाने पर आए। उस रोगी का व्यक्तित्व इस प्रकार का था। उम्र उन्नीस बीस वर्ष, शरीर गठा हुआ, रंग गेहुआ, सुंदर चेहरे पर बड़ी बड़ी व सुंदर आंखें, लंबे व रूखे केश, बदन पर स्वदेशी किंतु मैले वस्त्र। ना जाने क्यों उस युवक को देखकर मुझे बड़ी ही प्रसन्नता हुई। संतोष कुमार ने उस युवक का परिचय कराते हुए कहा, नदिया जिला के निवासी हैं ललित कृष्ण बोस, किंतु लोग इन्हें ललित के नाम से अधिक जानते हैं। एमए के छात्र थे, परंतु किसी कारण से कॉलेज छोड़ दिया। मैंने मुस्कुराते हुए पूछा, करते क्या हैं आजकल ये? इस बार भी उत्तर संतोष कुमार ने ही दिया। दो माह पूर्व ये किरण प्रेस में प्रूफ रीडर के पद पर कार्यरत थे, परंतु इस काम में मन न लगने के कारण नौकरी छोड़ दी। परसों से ज्वर से पीड़ित हैं, कोई अच्छी दवा दीजिए। मुझे लगा आज से पहले भी मैंने इस युवक को कहीं देखा है, परंतु कहाँ और कब ध्यान में ही नहीं आ रहा था। चेकअप करने के बाद मैंने ललित से पूछा, मालूम होता है आप आवश्यकता से अधिक परिश्रम करते हैं, खैर कोई बात नहीं, दो दिन में आराम हो जाएगा। ललित बहुत मृदुभाषी था। मैं उसकी बातों से काफ़ी प्रभावित और मुग्ध हो गया। फिर दवा देकर मैंने कहा, हर तीन घंटे के अंतर में दवा लें, दूध और साबूदाने के सिवाय कोई चीज़ खाने में ना ले और फिर कल एक बार चेकअप करा लें। ललित हंसने लगा। जाते समय मैंने उसको कल अवश्य आने की हिदायत दी, परंतु ललित ने शाम को ही आने के लिए कहा। ललित प्रतिदिन सुबह शाम मेरे यहाँ आने लगा। मैं उसके व्यवहार से बहुत प्रसन्न था। घंटों इधर उधर की बातें होती। ललित वास्तव में यथा नाम तथा गुण था, मनुष्य नहीं देवता था। धीरे धीरे मेरे घर में भी उसकी पैठ हो गई। फिर एक समय ऐसा आया कि मेरे वह मेरे घर में ही रहने लगा। मेरा पुत्र उमाशंकर आठवीं कक्षा का छात्र था। ललित ने कहा, मैं इसे बांग्ला भाषा सिखाऊंगा। बांग्ला बड़ी मधुर भाषा है। मैं स्वयं भी यही चाहता था। उमाशंकर ने बांग्ला पढ़ना शुरू कर दिया। ललित उस दिन से उमाशंकर का शिक्षक हो गया। जब भी किसी त्योहार पर पूरे बंगाल में बड़ी रौनक होती, किंतु कलकत्ता जैसे बड़े नगर का तो कहना ही क्या, यहाँ त्योहारों पर विशेष चहल पहल होती है। खासकर दुर्गा पूजा के अवसर पर असाधारण धूमधाम और चहल पहल दिखाई देती है। दशहरे के दिन प्रायः सारे रास्तों पर भीड़ भाड़ होती है। प्रत्येक व्यक्ति अपनी धुन में मस्त दिखाई देता है। जिस समय दुर्गा की झांकी सामने से आती है तो जय महाकाली के जय घोष से आकाश गूंज उठता है, जिसे सुनकर हृदय में एक अनुपम आवेश उत्पन्न होता है। उस दिन दुर्गा पूजा थी। हम लोग सभी शोभा यात्रा देखने गए थे। ललित भी साथ में था। अन्य दिनों की अपेक्षा वह आज कुछ अधिक ही रहस्यमय दिखाई दे रहा था। प्रत्येक स्थान पर वह देवी की मूर्ति को नमन करता। कभी उसके नेत्र लाल हो जाते और कभी उनमें आंसू उमड़ आते। कभी वह हर्षातिरेक से विहल हो उठकर, कभी सर्वदा मौन होकर हक्का बक्का होकर इधर उधर देखने लगता। मैंने बहुत प्रयत्न किया, परंतु उसकी इन चेष्टाओं को ना समझ सका। उससे इस भाव परिवर्तन के विषय में मालूम करने की भी हिम्मत ना हुई। हमारे पीछे एक आठ नौ साल के बच्चे को साथ लिए एक खंभे की आड़ में एक गरीब बुढ़िया खड़ी थी। संभवतः अतः जनसमूह के कारण उसे किसी और जाने का साहस ना हो रहा था। वह भिखारिन थी। गरीबी के कारण पेट पीठ से लग गया था। उससे उसने अपना दाहिना हाथ भीख के लिए पसार रखा था। बच्चा अनुनय विनय करते हुए कह रहा था, बाबा भूखे की सुध लेना, परमेश्वर तुम्हारा भला करेगा। किंतु संसार में गरीबों को कौन सुध लेता है? गरीब बुढ़िया की और किसी ने भी आंख उठाकर ना देखा। प्रत्येक व्यक्ति अपने आप में ही तो मस्त था। बच्चे ने बुढ़िया से कहा, घंटों बीत गए, परंतु अब तक दो पैसे ना मिले। सोचा था आज दुर्गा पूजा है, कुछ अधिक मिल जाएगा, बड़े दुख की बात है। चिल्लाते चिल्लाते गला बैठ गया, परंतु कोई सुनता ही नहीं। कोई इंसान हो तो सुने, इंसानियत तो जैसे मर ही गई है, जी में आता है यहाँ प्राण त्याग दूं। और यह कहकर बच्चा रोने लगा। बुढ़िया की आंखों में आंसू लरजने लगे। उसने कहा, बेटे अपना भाग्य ही खोटा है। कल सत्तू खाने के लिए छह पैसे मिल गए थे, आज उसका भी सहारा दिखाई नहीं देता। लगता है भूखे पेट ही सोना होगा। अवश्य ही हमारे बुरे कर्म पाप का ही फल है। बुढ़िया ने एक ठंडी सांस ली और अपने फटे मैले आंचल से अपनी और बच्चे की आंखें पोंछी। बच्चा फिर उत्सव में आए श्रद्धालुओं से विनती सी करने लगा, बाबा भूखे की सुध लेना, परमेश्वर तुम्हारा भला करेगा। परंतु इस भरे पूरे समाज में गरीब की लेता कौन है सुध? इतनी भीड़ थी, इतना अधिक जनसमूह था, किंतु इस गरीब की विनती पर कोई कान देकर सुनने वाला ना था। ललित उस समय उसी बुढ़िया की ओर देख रहा था। उसकी दीन दशा देखकर उसका हृदय व्याकुल हो गया। उसने अपनी एक जेब टटोली, खाली थी। उसने दूसरी जेब में हाथ डाला तो कुछ कागजों के बीच में से एक अठन्नी निकल आई। ललित को निराशा हाथ लगने वाली थी कि उसकी निराशा प्रसन्नता में बदल गई। उसका चेहरा खिल उठा और वह अठन्नी उसने बुढ़िया के हाथ पर रख दी। जिस प्रकार दस पाँच रुपए लगाने वाले को लॉटरी में दस बीस हजार रुपए लग जाते हैं और मिल जाने पर प्रसन्नता होती है, उससे कहीं अधिक प्रसन्नता गरीब बुढ़िया को अठन्नी पाकर हुई। हर्ष के मारे उसकी आंखों में आंसू भर आए। वह टकटकी लगाए ललित की ओर देखने लगी। उसका हृदय ललित की को असीम आशीष दे रहा था। यह दशा देखकर मुझे बहुत आश्चर्य हुआ। मैंने अनेक बार उस बुढ़िया को देखा था, उससे मुझे सहानुभूति भी थी, किंतु कभी यह साहस ना हुआ कि उसकी सहायता करूं। कभी दिल कहता कि उसे कुछ देना चाहिए, कभी कहता इसमें रखा क्या है, संसार में लाखों गरीब हैं, किस किस की सहायता करूं। ललित जिसे कभी कभी भूखे तक रहना पड़ता था, जिसको मैंने एक पैसे का पान तक चबाते नहीं देखा था और जो मेरी दृष्टि में बहुत मितव्ययी था, उसका इस प्रकार से यह दान देना देखकर मेरे आश्चर्य की सीमा न रही। उसी रात स्वप्न में मुझे ललित की बहुत सी विशेषताएं दिखाई दी। मालूम नहीं थी सत्य थी या असत्य, किंतु ज्योतिषी के हिसाब से उनको सत्य ही समझना चाहिए। इसका कारण यह है कि रात मुझे ढाई बजे नींद आई और वह स्वप्न में मैंने रात के अंतिम पहर में देखा था। कहते हैं कि अंतिम पहर में देखे गए अधिकांश स्वप्न सत्य होते हैं। ललित के संसर्ग में आकर उमाशंकर में आश्चर्यजनक परिवर्तन होने लगा।
कहाँ तो वह बिना मोटर के घर से बाहर ना निकलता था, पर अब यह हालत हो गई कि ललित के साथ प्रतिदिन सैर करने के लिए कोसों पैदल निकल जाता। उसका सिनेमा देखने का चस्का जाता रहा। व्यक्तिगत विलास और शान शौकत के प्रदर्शन के व्यसन को भी उसने अब तिलांजलि दे दी। अंग्रेजी शिक्षा से उसे अब घृणा हो गई थी। वह बिल्कुल स्वदेशी सा हो गया। रविवार के दिन मेरे यहाँ कुछ मित्रों की गार्डन पार्टी थी। खूब आनंद रहता था। मैं अपने मित्रों के सत्कार में लगा हुआ था। उधर उपेंद्र कुमार, गोपाल, उमाशंकर और ललित के बीच गुपचुप बातें हो रही थी। वे लोग क्या बातें कर रहे हैं बताना मुश्किल है, क्योंकि एक तो मैं पार्टी के आयोजन एवं स्वागत सत्कार में उलझा हुआ था, दूसरे वे मुझसे दूर थे और वे लोग बहुत धीरे धीरे बात कर रहे थे। बीच बीच में जब लोग किसी बात पर खिलखिलाकर हंस पड़ते तभी मेरा ध्यान ध्यान उनकी ओर जाता। गोपाल बाबू को मैं काफ़ी समय से जानता हूँ। रिश्ते में वे संतोष कुमार के बहनोई लगते हैं। बहुत प्रेमी स्वभाव के और शौकीन मिजाज, अव्वल दर्जे के। आज जब उन्हें देखा तो उनकी कलाई रिस्ट वॉच से खाली थी। रेशम की कमीज में से सोने के बटन गायब थे और बाल भी फैशन के न थे। मैंने संतोष से धीरे से कहा, क्या बात है, आज तो भाई साहब किसी और ही रंग में हैं। वह पहली सी चटक मटक दिखाई नहीं दे रही, आखिर चक्कर क्या है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। संतोष ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, अजी आजकल इन पर स्वदेशी का रोग चढ़ गया। कई महीने से यह इसी रंग में रंगे हुए हैं। क्या इस वेश में आपने इन्हें आज ही देखा है? हाँ, और इसलिए तो मुझे आश्चर्य हो रहा है। संतोष ने किसी सीमा तक उपेक्षा के भाव से कहा, हमें क्या मतलब है, उसके जो जी में आए सो करे। बार बार समझाने पर यदि कोई ना सुने तो क्या किया जाए? अधिक कहने सुनने में अपनी ही प्रतिष्ठा तो कम होती है। जैसी करनी वैसी भरनी प्रसिद्ध है। जब कारागार में चक्की पीसनी पड़ेगी तब आटे दाल का भाव मालूम हो जाएगा। ठीक कहते हो, मैंने कहा। जमाने की हवा आजकल कुछ बदल रही है। ललित को भी स्वदेशी की सनक है। हालांकि मैं स्वदेशी का विरोधी हूँ और देशभक्त मुझे एक आंख नहीं भाते, तब भी मैं ललित की स्पष्टवादिता और सात्विकता पर मुग्ध हूँ। उसकी रुचि मुझे बहुत भाती है। संतोष, वह कितना भी स्पष्टवादी क्यों ना हो, परंतु आपकी भांति उसकी धाक नहीं जम सकती। आप जब पाश्चात्य वस्त्र पहनकर बाहर निकलते होंगे तो अशिक्षित मनुष्य भय से कांप उठते होंगे और वह व्यक्ति आपसे नमस्कार करके स्वयं को गौरवान्वित महसूस करते होंगे। मुझे हंसी आ गई। संतोष भी हंसने लगा। उस दिन मैं रात को अचेत सोया हुआ स्वप्न देख रहा था कि किसी ने मुझे झंझोड़ा। मैं हड़बड़ाकर उठा और उठाने वाले को देखा। वह मेरा नौकर रामलाल था जो हाथ में लालटेन लिए खड़ा था। उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थी, शरीर थर-थर कांप रहा था। मैंने घबराकर पूछा, क्या बात है रामलाल, तुम कांप क्यों रहे हो?
बाबू बाबू बाबू, पुलिस ने सारा मकान घेर रखा है, रामलाल ने कांपते स्वर में बताया। मैं कोई चोर या बदमाश तो था नहीं जो पुलिस का नाम सुनकर घबरा जाता या वहाँ से भागने का प्रयास करता। दो एक बेईमानियाँ भी छिपे तौर पर अवश्य की थी, वही आँखों के सामने नाचने लगी। पूर्ण विश्वास था कि पुलिस मुझे ही गिरफ़्तार करने आई है। पुलिस का एकाएक धावा सुनकर मेरी चेतना जाती रही। मैं साहस करके नीचे आया। रामलाल बोला, आज्ञा हो तो दो चार हाथ दिखाकर पुलिस वालों को धरती पर लिटा दूँ? मैंने कहा, खबरदार, भूल कर भी ऐसा मत करना, पुलिस से बिगाड़ना अच्छा नहीं होता। द्वार खोला गया। दो तीन सार्जेंटों के साथ एक श्वेत वस्त्रधारी बंगाली और आठ दस सिपाही कमरे में आ गए। बंगाली बाबू ने जेब से एक बादामी कागज़ निकाला और मुझे दिखाते हुए कहा, यह गिरफ्तारी का वारंट है। आपका घर विद्रोहियों की गुप्त मंत्रणा का स्थान है और हमें विद्रोही को गिरफ़्तार करना है। मुझ पर बिजली सी टूट पड़ी। मुझे लगा, संभवतः मैं ही विद्रोही हूँ क्या? मेरी गिरफ्तारी का ही वारंट है। मुझे ही पुलिस गिरफ़्तार करने आई है। ओह, अब कुशल नहीं। यदि फांसी से बच गया तो काला पानी तो अवश्य ही भेजा जाऊँगा। अपने लिए यह सब सजाएँ मैं स्वयं ही सोच रहा था। मैंने कप कपाते हुए कहा, विद्रोही? विद्रोही? और वह भी मेरे मकान में? आप क्या कह रहे हैं? मैं सरकार का शुभाकांक्षी हूँ। इसी वर्ष मुझे राय साहब की उपाधि मिली है। शायद आपको भ्रम हुआ है। एक सार्जेंट ने त्योरी बदल कर कहा, आम काला आदमी नहीं है, गोरा आदमी कभी झूठ नहीं बोल सकता। बंगाली बाबू ने तनिक रुष्टता की मुद्रा में कहा, पुलिस को भ्रम नहीं हो सकता और भ्रम प्राय डॉक्टर को हुआ करता है। फिर मैंने पूछा, विद्रोही का नाम क्या है? शरद कुमार। बंगाली है? हाँ। कहाँ का रहने वाला है? श्री रामपुर का। मेरे सिर से जैसे विपत्ति सी टली। नाम सुनते ही होठों पर हँसी खेलने लगी। मैंने कहा, महाशय, इस नाम का कोई व्यक्ति मेरे घर में नहीं है। कोई और बंगाली आपके मकान में है? हाँ, सीधा साधा एक युवक है जो मेरे बेटे को बंगला पढ़ाता है। उस श्वेत वस्त्रधारी बंगाली ने कहा, हाँ, उसी का ही खोज है। उसका असली नाम शरद कुमार है। पुलिस महीनों से उसके पीछे परेशान है, हाथ ही नहीं आता। मैंने आश्चर्य से पूछा, वह तो जिला नदिया का रहने वाला है और आप कहते कि अपराधी श्रीरामपुर का निवासी है। अजी, यह सब उसकी चालें हैं। वह श्रीरामपुर का निवासी है। उसके पिता का नाम हृदयनाथ है, जो एक प्रसिद्ध जमींदार है। मैंने फिर पूछा, उसका अपराध क्या है? उत्तर इंस्पेक्टर ने दिया, विद्रोह। विद्रोह एक गुप्त संस्था से उसका संबंध है। बम बनाना, चोरी, डकैती, कत्ल, लूटमार, यह ही उसकी देश सेवा है। यह सुनकर मुझे हँसी आ गई। मैंने कहा, आप महानुभाव एक सत्रह अठारह वर्ष के बंगाली युवक को विद्रोही बता रहे हैं? यह भला कोई मानने की बात है? एक साधारण युवक की गिरफ्तारी के लिए इतने व्यक्ति?
चार सिपाही दरवाजे पर तैनात किए गए और घर की सघन तलाशी शुरू हो गई। सुई ढूँढने के समान बारीकी से तलाशी हुई, किंतु ललित का कहीं पता न चला। अलबत्ता उसके कमरे से एक पत्र मिला जिसे पढ़कर सब आश्चर्य से एक दूसरे का मुंह ताकने लगे। लिखा था, इंस्पेक्टर साहब नमस्ते, मैं फिर भाग रहा हूँ। आपके पुलिस वाले समझ गए होंगे कि मैं कितना भयानक आदमी हूँ, जरा बच के रहिएगा। भारत माँ का तुच्छ सेवक शरद। बंगाली बाबू ने अपने माथे पर हाथ मारकर कहा, बना बनाया खेल बिगाड़ दिया, फिर से चकमा दे दिया, महीनों की मेहनत पर पानी फेंक दिया। पुलिस निराश होकर वापस चली गई। हम सब भी उमाशंकर के साथ ललित के लिए आंसू बहाने लगे। ललित से हमको सबको बहुत अधिक प्रेम हो गया था। उसका यह काम देखकर मुझे आश्चर्य हुआ। महाशय, मैं वही डॉक्टर हूँ, मेरी डॉक्टरी बहुत चमक गई है। उमाशंकर मैट्रिक पास कर चुका है। उसकी दशा दिन प्रतिदिन परिवर्तित होती जा रही है। यह वही उमाशंकर है जो अपने हाथ से गिलास में पानी भी नहीं डालता था और आज वही गरीबों की सेवा के लिए हर समय उद्यत रहता है। ललित के पश्चात स्वयं सेवक का जीता जागता चित्र उमाशंकर में ही मुझे दिखाई दिया। एक दिन बैठे बैठे ललित का ध्यान आ गया। मेरी आंखों में आंसू आ गए। उसकी स्मृति से पुराना प्रेम ताजा हो गया। तभी उमाशंकर ने कमरे में प्रवेश किया। उसके हाथ में एक अंग्रेजी का अखबार था। उसका चेहरा उदास था, आंखें आंसुओं से भरी थी। उसने भर्राई आवाज में कहा, ललित को आजीवन देश निकालने का दंड दिया गया है। वह अपराधी नहीं था, वह देश का सच्चा सेवक, स्वतंत्रता का पुजारी, सहृदय और सबसे प्रेम करने वाला देशभक्त इंसान था। ललित का उद्देश्य कत्ल या लूटमार करना रहा हो या विद्रोह, इसके विषय में तो कुछ नहीं जानता। मैं उसकी स्पष्टवादी स्वभाव और सादगी का कायल हूँ। मुझे उस पर पूर्ण विश्वास था। उमाशंकर के शब्द सुनकर मेरा हृदय दहल गया, जबकि अपने विचार व्यक्त करके उमाशंकर रोने लगा। मैं भी अधिक सहन न कर सका। मैंने अपने आंसू पहुंचे। इसके पश्चात मैंने कहा, उमाशंकर, ललित को देखने के लिए हृदय विकल है, वह कब तक वापस आएगा? मगर उमाशंकर ने इसका कोई उत्तर ना दिया। वह सिसक सिसक कर रोने लगा। उसकी यह दशा देखकर मुझसे भी सहन न हो सका। हृदय द्रवित हो गया। हृदय में चिंता और क्रोध के भाव उत्पन्न हो गए।